भारी बारिश हो सकती है। टोंक जिले में भारी बारिश को देखते हुए 12वीं तक के स्कूलों की छुट्टी कर दी गई है। क्या है मौसम के हालात, इस रिपोर्ट में देखिए।
प्रदेश में पानी का प्रचंड प्रहार, 19 जिलों में बारिश का येलो अलर्ट। लगातार बारिश से नदी नाले उफान पर। प्रदेश में मानसून ने रफ्तार पकड़ ली है, काले बदरा जमकर बरस रहे हैं। मौसम विभाग की माने तो आने वाले दिनों में झमाझम बारिश देखने को मिलेगी। भारी बारिश के बाद नदी नाले उफान पर हैं। बारिश एक तरफ गर्मी से राहत दे रही है तो वहीं दूसरी तरफ कई शहरों और कस्बों में जनजीवन पूरी तरीके से प्रभावित भी कर चुकी है। टोंक, कोटा, बूंदी, बीकानेर, अजमेर समेत कई जिलों में कहीं कम तो कहीं भारी बारिश हुई। मौसम विभाग की माने तो अभी कुछ और दिन बारिश ऐसे ही होती रहेगी। सबसे पहले बात टोंक की, जहां भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया। 12वीं तक के स्कूलों की छुट्टी कर दी गई, सभी अधिकारियों की छुट्टी भी रद्द कर दी गई। टोंक की बनास नदी में भारी बारिश के बाद उफान पर आ चुकी है, जहां देर रात 30 लोगों का रेस्क्यू किया गया। वहीं टोंक से ही तेज बहाव के बीच ट्रक बहने की तस्वीर भी सामने आई। दरअसल बरसाती नाले के बीच से ट्रक चालक निकालने की कोशिश कर रहा था, लेकिन थोड़ी देर चलने के बाद ही ट्रक पानी में समा गया। गनीमत रही कि ड्राइवर और उसका साथी कूदकर अपनी जान बचा चुके थे। ये तस्वीरें बारां जिले के शाहबाद इलाके की हैं, जहां भारी बारिश के बाद नदियों में पानी का जलस्तर लगातार बढ़ने लगा है। वहीं निचले इलाकों में पानी भर चुका है, जिसके चलते लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा। परेशानी का सामना धौलपुर के बसेड़ी में भी लोगों को करना पड़ रहा है बारिश का, जहां बीच सड़क बिजली का खंभा गिर गया, जिसके चलते आने जाने वाले लोगों को भारी परेशानी हुई। गनीमत रही कि जिस वक्त विद्युत पोल गिरा उस समय मौके से कोई वाहन वहां से नहीं गुजर रहा था, वरना बड़ा हादसा हो सकता था। अलवर में तो भारी बारिश के बाद एक सड़क अचानक ही 3 से 4 फीट धंस गई, जिसमें एक टेम्पो फंस गया, जिसके चलते एक महिला भी गंभीर रूप से घायल हुई है। वहीं अनूपगढ़ में बारिश के बाद नहर में आए तेज बहाव में एक युवक बह गया। बताया जा रहा है युवक अनूपगढ़ के वार्ड 6 का रहने वाला है, जिसकी तलाश की जा रही। भारी बारिश के चलते लोगों को परेशानियां भी हो रही। केकड़ी में बारिश के बाद भासू गांव के पास पुलिया टूटने से आवाजाही पूरी तरीके से अब बंद हो चुकी है। आलम यह है कि पानी पुलिया से करीब 3 फीट ऊपर बह रहा। बारिश के बाद बीकानेर में जहां सड़कें तालाब बन चुकी हैं, तो वहीं जोधपुर में जर्जर मकान गिर चुका है। बताया जा रहा है कि मकान के पास अंडरग्राउंड में निर्माण चल रहा था, जहां बारिश के बाद पानी भर गया। सवाई माधोपुर हो या फिर कोटा, सब जगह हालात एक जैसे हैं।
कोटा के इटावा इलाके में भारी बारिश के बाद पार्वती नदी पर बना पुल पानी में समा गया, जिससे Rajasthan और मध्य प्रदेश के बीच का संपर्क अब टूट चुका है। बात सवाई माधोपुर की करते हैं तो यहाँ बरसात के बाद कुशीला दर्रे पर भारी पानी देखने को मिल रहा। बहरहाल बारिश के चलते प्रदेश के अलग अलग हिस्सों से डरा देने वाली तस्वीरें सामने आ रही। प्रशासन लोगों से एहतियात बरतने की लगातार अपील भी कर रहा, लेकिन कहीं कहीं लापरवाही के चलते जान जोखिम में डाली जा रही। मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले दिनों में भी भारी बारिश देखने को मिलेगी, जिसके लिए हमें तैयार रहना पड़ेगा। Bureau report, News18 Rajasthan.
तो देख रहे हैं कि बारिश के बाद किस तरीके से प्रदेश में हालात बिगड़ते चले जा रहे हैं और सरकार इसे लेकर पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है। धौलपुर लिए चलते हैं, वहां से भी तस्वीरें आपको दिखा देते हैं, जहां पर बसेड़ी उपखंड के गांव मई में जल भराव के चलते लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। सबसे ज्यादा परेशानी स्कूल जाने वाले छोटे छोटे बच्चों को हो रही है, जिन्हें विद्यालय जाने में करीब 3 फीट से अधिक गहरे पानी में होकर गुजरना पड़ता है। कई बार तो हालात ऐसे हो जाते हैं कि जलभराव वाली जगह पर छोटे छोटे बच्चे गिरकर चोटिल भी हो जाते हैं। ग्रामीणों ने कई बार इसकी शिकायत की, लेकिन अभी तक कोई समाधान नहीं हुआ। विद्यालय के पास में जलभराव इतना है कि विद्यालय जाने वाले बच्चों को परेशानी हो रही है, पानी में गिरने से चोटिल हो रहे हैं, एक दूसरे का हाथ पकड़कर वो स्कूल की ओर जाते हैं। तो तीन तस्वीरें आप देख पा रहे हैं धौलपुर से, जहां पर स्कूली बच्चे बारिश के चलते परेशान हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही।
हमारे यहाँ लगातार करीब 20-25 दिन से जब से बरसात शुरू हुई है, लगातार गहरे गड्ढे हैं इस सड़क में और गांव के जो विद्यार्थी हैं, कई गांवों से कनेक्टिविटी है इस गांव की, 10-12 गांवों से जो छात्र इसमें पढ़ने आते हैं वो गहरे पानी में होके आते हैं। कई बार छोटे बच्चे इसमें गिर के चोटिल हो जाते हैं, गंदे पानी में होकर निकलते हैं, कई बीमारियों का सामना कर रहे हैं, उनके पैरों में सड़ान बैठ गई है बच्चों के में। हमारे स्कूल के अध्यापकों ने लिखित में कई बार शिकायत की है, एमएलए को भी की है, प्रधान को भी की है, उच्च अधिकारियों को भी की है, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
तो मानसून की दस्तक के साथ ही चित्तौड़गढ़ के विभिन्न क्षेत्रों में हुई सामान्य वर्षा के चलते बेंगू के मेनाल का जलप्रपात इन दिनों लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। चित्तौड़ भीलवाड़ा जिले की सीमा से सटा मेनाल गांव पर्यटन स्थल के रूप में जाना जाता है, जहां ऐतिहासिक स्मारकों के साथ ही मेनाल का झरना लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र होता है। ये झरना लोगों को अपनी ओर खींच लाता है। मानसून की पहली बरसात में ही मेनाल का झरना जलप्रपात से शुरू हो चुका है, जो लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र बना है। आने वाले दिनों में अत्यधिक वर्षा होने के साथ ही ये झरने से पानी गिरने का विशाल नजारा दिखाई देगा। और खबरों में आगे बढ़ते हुए बात।